गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर 77 विषय विज्ञान, कक्षा नौ, हमारी डेट 25 जनवरी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वर्कशीट में। हम पढ़ेंगे हमारा जो चैप्टर है, हम बीमार क्यों होते हैं, उसके अंदर एक टॉपिक है उपचार के नियम, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, जो संक्रामक रोग होते हैं उनका इलाज कैसे किया जाता है। हमें पता है जो संक्रामक रोग होते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, संचारी रोग बोलते हैं, ये कैसे होते हैं, ये रोगाणुओं से होते हैं, ठीक है। जब भी कोई व्यक्ति इन रोगों से संक्रमित होता है, जब भी जिनको ये रोग होते हैं, तो उनका जो शरीर है वो संकेत, कुछ लक्षण दिखाने लग जाता है, जैसे बुखार, दर्द, सूजन आदि, ठीक है। तो वो उसका रिस्पॉन्स, उसका आंसर देता है बीमारी का, जिसकी वजह से जो डॉक्टर है उनको हिंट मिल जाता है, वो उस संकेत, उन लक्षण के आधार पर क्या करते हैं, इलाज करते हैं। जो संक्रामक रोग है उनके उपा, जो उपचार है उनके दो उपाय हैं, जिन्हें उपचार के नियम भी कहते हैं। तो उपचार के जो दो नियम है वो क्या है, पहला रोग के प्रभाव को कम करना और दूसरा रोग के कारण रोगाणु को समाप्त करना, रोगाणु को ही खत्म कर देना। तो जो रोग के प्रभाव को कम कैसे करते हैं, देखो जो रोगी है तुरंत राहत प्रदान करने के लिए डॉक्टर क्या करता है, उसको बीमारी के लक्षण देख के, जैसे बुखार, दर्द, उल्टी जो भी है, उसको कम करने के लिए कुछ दवाइयाँ लिख देता है। तो इसे लक्षण आधारित उपचार राहत भी कहते हैं। इसके अलावा रोगी को बेड रेस्ट, जो पूर्ण आराम की सलाह दी जाती है, ताकि जो शरीर की ऊर्जा है वो संरक्षण कर सके, मतलब सारी एनर्जी सिर्फ रिकवर करने में ही लगे, ठीक है, ठीक होने में ही लगे। दूसरा है रोग के कारण रोगाणु को समाप्त करना, तो यह उपचार का दूसरा उपाय है। रोगी की विभिन्न चिकित्सा रिपोर्टों के आधार पर डॉक्टर बीमारी के सही कारण और रोगाणु के प्रकार की पुष्टि करता है, ठीक है। जो भी रिपोर्ट्स होते हैं, बहुत सारे टेस्ट लिखे जाते हैं, जिनके आधार पर पता लगाया जाता है कि किस तरह का रोगाणु, मैंने आपको बताया था ना कई तरह के होते हैं, तो उसमें से जिस तरह का रोगाणु उसके हिसाब से उस रोगाणु को मारने के लिए दवाइयाँ, औषधि लिखी जाती है, ठीक है, जिससे रोगी पूर्णतः ठीक हो जाता है। तो इस प्रकार की जो औषधियाँ उनके प्रकार कैसे, एक तो होती है एंटीबायोटिक, जिसको एंटीबैक्टीरियल औषधि भी बोलते हैं, जो किसके लिए होती है, जीवाणु रोगों के उपचार के लिए होती है। जो एंटीवायरल होती है वो विषाणु रोगों के उपचार के लिए होती है, और जो एंटी फंगल औषधि होती है वो कवक रोगों के उपचार के लिए होती है, और एंटी प्रोटोजोअल किसके लिए होती है, प्रोटोजोअल रोगों के उपचार के लिए, ठीक है। और कृमिनाशक औषधि होती है परजीवी कृमि रोगों के उपचार के लिए, ठीक है। उसके बाद है एंटीबायोटिक एंटीबैक्टीरियल औषधि। तो यहाँ पे देखो ये क्या हो, वो वह औषधि जिनका उपयोग संक्रमित व्यक्ति में रोग कारक बैक्टीरिया को मारने के लिए किया जाता है, उन्हें क्या बोलते हैं, एंटीबैक्टीरियल औषधि कहते हैं। जैसे पेनिसिलिन है, टेट्रासाइक्लिन है, ठीक है। जो एंटीबायोटिक बैक्टीरिया है उसके जीवन चक्र में जरूरी क्या होते हैं, जैव रासायनिक जैव प्रक्रिया को रोक देती है, जिससे बैक्टीरिया मर जाता है। तो जो बैक्टीरिया होते हैं उनकी, उनको आगे ज़्यादा और प्रक्रिया ना करे तो उसको रोकने के लिए क्या कर जाते हैं, उनको उनका जो रास्ता वो ब्लॉक कर दिया जाता है, ठीक है, और वो ना बढ़ पाए, तो इस प्रकार जो बैक्टीरिया वो मर जाते हैं, ठीक है। ये जैव रासायनिक जैव प्रक्रिया हर रोगाणु से हमें भिन्न होती है, जिसकी वजह से एंटीबैक्टीरियल औषधियाँ केवल बैक्टीरिया जनित रोगों में उपयोगी होती है, ना कि वायरस जनित रोग में, ठीक है। इसीलिए क्या होती है, ये जो वायरल, जो वायरस की वजह से जो बीमारियां होती है उसमें ये काम नहीं करती, ये सिर्फ उसी की में काम करती हैं जो बैक्टीरिया की वजह से होती हैं, ठीक है। उसके बाद है एंटीवायरल औषधि को बनाना एंटीबैक्टीरियल औषधि के बनाने की अपेक्षा क्यों कठिन है, ठीक है। तो, तो देखो जो वायरस है वो अपनी जैव रासायनिक प्रणाली बहुत कम होती है उनकी खुद की। वो क्या करते हैं, वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं और अपनी जीवन प्रक्रिया के लिए हमारी मशीनरी का उपयोग करते हैं। उनका खुद का कुछ होता ही नहीं है, तो उनके लिए क्या, उनके हिसाब से हम देखें कि भाई उन मतलब कि किस किससे वो मर सकते हैं, तो खुद का तो उनका कुछ होता ही नहीं है, वो तो मृत होते हैं बाहर। वो सिर्फ हमारी जो मशीनरी, जो हमारा शरीर है उसको अपनी मशीनरी की तरह प्रयोग करते हैं, हमारी सारी चीज़ें प्रयोग करते हैं, ठीक है। इसलिए हम उनके लिए कुछ बना ही नहीं पाते, तो इसलिए क्या हो जाती है, वो ज़्यादा कठिन होती है। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं कि है ही नहीं, ऐसा है, इतनी सीमाएं होने के बावजूद भी प्रभावशाली एंटीवायरल औषधियाँ भी उपलब्ध हैं, ठीक है। अब चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। तो चार आज के प्रश्न हैं हमारे, जिसमें से पहला प्रश्न हमारा रोगों का इलाज करने के दो तरीके क्या हैं। तो अभी अभी हमने पढ़े थे, तो आप लिखोगे रोगों का इलाज करने के कौन से दो तरीके हैं। एक तो रोग के प्रभाव को कम करना, दूसरा रोग के कारण को समाप्त करना, ठीक है। ये दोनों लिखोगे आप, ऐसे लिख सकते हो इसको प्रश्न नंबर एक में, रोगों को इलाज करने के दो तरीके, ठीक है, ये काट देना, दो तरीके हैं ये दो तरीके। पहला क्या लिखोगे, पहला और दूसरा लिख देना क्या, ये दोनों, ठीक है ना। रोग के प्रभाव को कर, कम करना और दूसरा ये पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हेडिंग हेडिंग लिख दो। ये क्या हो जाएगा आपका उत्तर नंबर एक, ठीक है। ये क्या आपका उत्तर नंबर एक। तो बेटा आज मैं यह मतलब मैंने टाइप नहीं किए हैं क्वेश्चंस, क्योंकि आज वर्कशीट पहले ही इतना लेट हो चुकी है, मतलब काफ़ी कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम थी घर पे भी, और कुछ वर्कशीट भी लेट आती है अब, मतलब संडे को आ जाती थी पहले, अब मंडे को आती है सुबह, तो इतनी सारी वर्कशीट्स बनाने में भी टाइम लग जाता है। और फिर कुछ आज मतलब मैं थी बिजी आज, बहुत कुछ मतलब फिर कभी फुर्सत में आपको बताऊंगी। तो थोड़ी कुछ प्रॉब्लम चल रही थी जिसकी वजह से मैं थोड़ा लेट हो गई आज, बट it's okay, इसलिए आज मैं ऐसे ही आपको करा रही हूँ। नेक्स्ट से हम जो परसों की वर्कशीट है वो अब आपकी एक दिन पहले ही आ जाएगी, ठीक है, उसकी चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है। अब देखो सेकेंड है आपका एंटी बैक्टीरिया बायोटिक्स किन्हें कहते हैं और ये कैसे काम करती है। तो अभी अभी हमने पढ़ा था एंटीबायोटिक्स क्या होती हैं, तो आप लिखोगे वह औषधियाँ जिनका उपयोग संक्रमित व्यक्ति में रोग कारक बैक्टीरिया को मारने के लिए किया जाता है उन्हें एंटीबैक्टीरियल औषधि कहते हैं, जैसे पेनिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन आदि, ठीक है। और उसने पूछा कैसे वो काम आती है, तो वो भी आपको दोनों पॉइंट ही आपको लिखने हैं। तो लिखोगे आप, इसने पूछा है क्या पूछा है और ये कैसे काम करती हैं, तो ये भी आपको लिखना पड़ेगा। तो उत्तर नंबर दो में आप लिखोगे, मैं आपको बता देती हूँ, उत्तर नंबर दो में आप लिखोगे, ये पूरा लिखोगे, ठीक है, ये पूरा लिखोगे, ये तो डेफिनेशन होगी। उसने बोला काम कैसे करता है, तो काम करने के लिए भी आप क्या करोगे, ये दोनों पॉइंट्स लिख दो, ठीक है, ये दोनों पॉइंट्स आप लिख दो, ठीक है। ये पूरा मतलब जो ये ब्लू वाला बॉक्स है, ये आपका जो पूरा ये जो ब्लू बॉक्स है ना, ये आपको किस में लिखना है, उत्तर नंबर दो में लिखना है, ठीक है।
हो गया क्वेश्चन नंबर टू। ये मतलब इसमें आपको बड़ा लग रहा है कि आपकी कॉपी में आपको बड़ा नहीं लगेगा, मतलब पाँच छह लाइन का ही होगा, ज़्यादा नहीं है ये, ठीक है। उत्तर दो हो गया। उसके बाद चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर तीन पे। प्रश्न तीन है, एंटीवायरल दवाओं का उत्पादन एंटीबैक्टीरियल दवाओं के उत्पादन से अधिक कठिन क्यों है? अगर आपको इसमें नहीं समझ में आया तो जो मैं वो करवा रही हूँ ना, जैसे आपकी मैम ने जो वर्कशीट भेजी आप उसमें टिक लगा सकते हो। एंटीवायरल दवाओं का उत्पादन क्यों क्यों कठिन होता है, तो ये आप में पहले ये पॉइंट लिखोगे, ये हो गया आपका उत्तर नंबर तीन, ये दो लाइन लिखोगे और उसके बाद पहला और दूसरा पॉइंट लिखोगे, सिर्फ तीसरा पॉइंट आपको नहीं लिखना, ठीक है। पहला और दूसरा पॉइंट, मतलब ये आपको लिखना प्रश्न नंबर तीन में, यहाँ से लेके जो मैं बॉक्स बना रही हूँ वो वो करना है आपको। ये है आपका तीसरा प्रश्न, हो गया तीसरा प्रश्न। अब हम चलते हैं हमारे चौथे प्रश्न पे। चौथा प्रश्न है, संचारी रोग क्या होते हैं, ऐसे किन्हीं तीन रोगों के नाम बताइए। तो ये डेली की वर्कशीट में हम कर ही रहे हैं इतने दिन से, क्या होते हैं संचारी रोग, तो सब बच्चों को पता होगा अब तो। तो आप लिखोगे जो रोग रोगाणु के कारण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में पानी, हवा, भोजन तथा संपर्क आदि से फैलते हैं, उन्हें संचारी रोग कहते हैं। उदाहरण निमोनिया, एड्स, जुकाम, खांसी वगैरह, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर चार। तो ये चार प्रश्न जो आपकी वर्कशीट में आपको दिए गए थे, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं।